मैं Islamuddin खान और आप देख रहे हैं Prahar Times. 30 जनवरी 2020 को मुंब्रा के सम्राट नगर सरकार बिल्डिंग में रहने वाले दीपक सुरेश गुप्ता ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली थी, मगर अब दीपक के पिता सुरेश गुप्ता ने दीपक की आत्महत्या पर सवाल उठाए हैं। दीपक के पिता को शक है कि दीपक ने आत्महत्या नहीं की थी, बल्कि उसकी हत्या उसी की पत्नी नेहा और उसके ससुराल वालों ने की है। मगर वहीं मृतक दीपक की पत्नी नेहा का कहना है कि जो भी आरोप उन पर लग रहे हैं वो गलत है। जी आर पाटिल कॉलेज के सामने रहने वाले सुरेश गुप्ता के बेटे दीपक गुप्ता और रेती बंदर में रहने वाले अनिल विजय गुप्ता की बेटी नेहा गुप्ता की शादी 2012 में बड़ी ही धूमधाम से हुई थी, मगर कुछ दिन बाद ही घर में आपसी विवाद की वजह से दीपक और नेहा अलग रहने लगे थे। इस दौरान नेहा ने भी ससुर पर मारपीट का आरोप लगाया है। सुरेश गुप्ता यानी नेहा के ससुर ने नेहा पर उसके चरित्र पर सवाल उठाए हैं और कहा कि चाल चलन ठीक नहीं थे। वांगनी में जब दीपक और नेहा रहते थे उस वक्त नेहा का एक लड़के से अफेयर भी था, जिसकी शिकायत वांगनी पुलिस स्टेशन में दर्ज है। कुछ दिन पहले ही ये लोग मुंब्रा के सम्राट नगर में रहने आए और दीपक ऑटो रिक्शा चलाने लगा, मगर नेहा ने बताया कि दीपक उसे खर्चे नहीं देता था, जिसकी वजह से नेहा नाराज होकर उसे छोड़कर अपने माँ-बाप के घर रेती बंदर चली गई। आपको बता दें कि नेहा को एक बेटा भी है, मगर 30 जनवरी को दीपक ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। दीपक के पिता का कहना है कि नेहा ने उसे मारने की बात कही थी और दीपक को उसके ससुराल वालों ने मारा पीटा भी था। शक है कि दीपक को उसकी पत्नी और उसके ससुराल वालों ने ही मिलकर हत्या की है। मगर वहीं मृतक दीपक की पत्नी नेहा ने दीपक के बारे में बताया कि वो कई बार आत्महत्या करने की कोशिश की थी। एक महीना पहले भी जहर खाकर जान देने की कोशिश की थी। नेहा ने ससुर पर भी मारपीट का आरोप लगाया है। ये भी बताया कि पति दीपक नशा भी करता था, खर्चा भी नहीं देता था, जिसकी वजह से वो तंग आकर अपने माता-पिता के घर वापस चली गई थी। और दीपक ने 30 जनवरी को फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली थी मुंब्रा के सम्राट नगर में। और करीब दो महीने से मैं अपने माता-पिता के साथ रेती बंदर में हूं। कहा मुझे फंसाने की साजिश कर रहे हैं मेरे ससुर सुरेश गुप्ता। हालांकि नेहा ने इस बात को भी कबूल किया है कि वागनी में एक लड़के से उसका अफेयर जरूर था, मगर सिर्फ फोन तक ही सीमित था। वहीं पति दीपक पर भी नेहा ने कहा कि उसके भी दो लड़कियों से संबंध थे। बहरहाल नेहा ने सुरेश गुप्ता द्वारा लगाए गए आरोपों को खारिज किया है। उसने कहा कि उनके द्वारा जो आरोप लगाए जा रहे हैं वो आरोप गलत है, मैं अपने पति के साथ ऐसा नहीं कर सकती। इस पूरे मामले में दीपक के पिता सुरेश गुप्ता और नेहा ने क्या कुछ कहा है, हम आपको सुनाते हैं।
क्या हुआ था आपके बेटे के साथ जो ये पूरी घटना हुई, ये कैसे हुई और क्या हुआ था आखिर उस दिन?
उस दिन सर क्या हुआ था ये तो हमको नहीं मालूम, लेकिन उसके दोस्त के ज़रिए हमको ये मालूम पड़ा कि उसके एक दिन पहले वो गया था अपने औरत को लाने के लिए और वहाँ पे उसके साले और ससुर और लड़की और उसकी माँ, ये लोग उससे झगड़ा किए हैं, गाली गलौज किए हैं और मारा मारी करके वहाँ से भेजे हैं।
अच्छा, तो आपके लड़के ने तो बताया जा रहा है कि फांसी लगाकर जो है आत्महत्या की है।
सर आप जो है जो फांसी की स्थिति है हमारे मोबाइल में है, ये आप देख लीजिए कि ये क्या बोल रहा है। अगर ये कहता है कि हाँ फांसी है, लोग बोल रहे हैं, मैं वकील के पास गया था, उनसे बात किया, वकील बोला कि कोई ये, कैसे मतलब ये होगा कि हाँ फांसी है, फांसी होने कोई सवाल ही नहीं है। अगर फांसी होती है तो उसमें जैसा बताया गया हमको, लोगों ने बोला कि वो जो है कि जबान बाहर आएगी, आँख बाहर आएगी। अब ये देखिए हालात क्या बता रहे हैं कि जबान बाहर है क्या, आँख बाहर है क्या, टेबल ज्यों कहते हो पड़ा हुआ है, जो उसके बॉडी के ऊपर डाला गया है दुपट्टा वो भी यथा स्थिति बना हुआ है, ज़रा सा हिला डोला नहीं है। अगर जो है कि वो लड़का फांसी खुद लिया होता तो फांसी के दरमियान हाथ पाँव उसका हिलता, वैसे में वो दुपट्टे को इधर उधर सरकना चाहिए, लेकिन इसको जैसा फिक्स करके लगाया गया है।
आपको क्या लग रहा है कि जो है कैसे फिर ये हुआ, क्या आपको लग रहा है?
सर हमको ये लग रहा है कि बच्चे के साथ धोखा हुई है, उसको हमको पुलिस के जरिए मालूम पड़ा कि वो दारू पिया था। ठीक है, दारू पिलाया भी जा सकता है, पिला के उसकी हत्या करके उसको टांगा गया है और दिखाया गया है कि हाँ इसे
तो आपको शक किसके ऊपर है इसमें?
शक हमको सर हंड्रेड वन परसेंट पूरा उनके ससुराल वालों के ऊपर है।
लेकिन जो इनकी आपके लड़के की वाइफ है, ये तो अपने माँ बाप के साथ वहाँ रेती बंदर पे है, तो फिर और वो लड़का यहाँ फांसी लगाया, क्या नाम है, सम्राट नगर में, तो आखिर कैसे, जब कोई रहता नहीं था, आपका लड़का अकेले ही था, उसकी वाइफ वहाँ जा चुकी थी, तो आखिर आप कैसे कह सकते हैं कि जो है इसको मारा गया?
माँ बाप के साथ रहती, लेकिन सम्राट नगर वाइफ का आना जाना था और उसके बाद वाइफ का हाथ पांव सर इतना लंबा है, इतना लंबा है, उसके पास इतने लोग हैं कि कुछ भी वो कर सकती है। क्योंकि एक महीने पहले, चालीस पैंतालीस दिन पहले की बात बता रहा हूँ कि हमारे वाइफ से फ़ोन पे वो बोली है कि तेरा बेटा जब भी मरेगा तो ये जान के तो उसको मैंने मारी है, ये भी बोली है वो। अब इतनी के बाद भी अगर आप कहें कि
क्या आपके बेटे से और आपके बहू से कुछ किसी बात को लेकर वाद विवाद होता रहता था?
बात विवाद केवल एक ही बात पे होता था, वो देख लेता था, पकड़ता था, तभी बात विवाद होता था, बाकी कोई बात विवाद और किसी मामले में नहीं हुआ है।
आप आप कैसे ये कह सकते हैं कि दूसरे के साथ उसके संबंध थे? कुछ प्रूफ वगैरह है आपके पास?
प्रूफ हमारे पास तो यहाँ पे नहीं है, लेकिन वांगनी पुलिस स्टेशन में आपको मिल जाएगा कि ये इस लाइन की पक्की माहिर है, ऐसा कर चुकी है।
ये कैरेक्टर लेस है, चरित्रहीन है।
नहीं, उनका कहना है कि सिर्फ जो है कॉल पे बात होती थी, ऐसा कुछ उनका संबंध नहीं था, सिर्फ कॉल से बात हुआ करती थी।
संबंध क्यों नहीं था? संबंध कैसे नहीं था? कौन बोलता है संबंध नहीं था? आप उस बिल्डिंग में जाके इंक्वायरी कर सकते हैं कि उसकी बीवी उसके साथ रहती थी कि नहीं। हाँ, जब गलत देखता था, झगड़ा होता था तो भागती थी। आठ दिन, दस दिन, बीस दिन में उसके बाद माना चुना फिर वो लेके आता था, फिर दस दिन कायदे से रहे, उसके बाद फिर उसका वही चालू होता था, फिर भागती थी बोलने के बाद। और ससुराल वाले सीधा अपने बेटी का पक्ष लेते थे, बेटे की कोई भी बात सुनने को तैयार नहीं थे। बेटे से मारा मारी तो वो लोग करते थे।
अ, लड़की की जो लड़की है उसका कहना है और उस लड़की के मा, माता पिता का कहना है कि आप लोग तीन साल तक जो है उसे ससुराल नहीं जाने दिए, और आप पे भी आरोप लग रहा है कि आपने अपने बहू को खुद मारा है।
सर जी, ससुराल जाने नहीं दिए, ये टोटल गलत है। हफ्ते दस दिन पंद्रह दिन पे हमारी औरत खुद उसको लेके उसके घर वालों के पास जाती थी मिलाने के लिए। बेटों की इस बात का एतराज़ था कि ये गलत है, इसको किधर जाने मत दो, घर के अंदर ही रखो, घर के अंदर रहेगी तो सही रहेगी। फिर भी उसको ले जाते थे मिलवाने के लिए। कई बार मैं खुद साथ में गया हूँ, फ़ोन पे बरोबर बातचीत कराता था कि अपने बच्चे घर परिवार में बातचीत करो। और मारने की बात जहाँ तक है, मैं मारा तो नहीं हूँ, हमको बदनाम किया जा रहा है। <coughs> एक समय की बात है, घर में झगड़ा की, झगड़ा करके अपने आदमी का हाथ पकड़ के तड़ातड़ दोनों गाल में फटाफट फटाफट मार रही है, हमारे लड़की को मार रही है। उसके बाद यहाँ से मौसी लोग भाग के गई हैं छुड़ाने के लिए, मौसी लोग को गाली दे के भगाई है। मौसी लोग का भी इंटरव्यू आप चाहेंगे तो मैं दिला सकता हूँ। मामा लोग गए हैं, उनसे भी उल्टी बात की है। हमारे सर के ड्राइवर गए हैं, जो हमारे मेन सर हैं ट्रस्टी, उनका ड्राइवर भी गया है, उससे भी गलत बात की है। उसके बाद मैं बोला, जब हमारे औरत को मारना चालू की तब मैं अपने औरत को पकड़ा और उसके हाथ पे, यहाँ पे इस हाथ से इतना मैं बोला हूँ सर, यही हमारा गुनाह है।
और किसी बात को लेकर कभी और झगड़ा हुआ था? उस जो आपकी बहू है उसका कहना है कि आपके घर में ऐसे कई लोग हैं जो ऐसे जहर खा चुके हैं, और जो उसके हस्बैंड थे उन्होंने कई बार फांसी लगाने की कोशिश की और कुछ दिन पहले जो है जहर भी खा चुके थे, जो कलवा शिवाजी हॉस्पिटल में इलाज हुआ उनका।
किसके वजह से? हमारे हमारे घर में नहीं, ये जहर जहर वहीं पे खाए हैं। आज एक ही महीने पहले जहर भी उसी जगह खाए थे और वही दोस्त जो उस दिन हमको सूचना दिया था, वही दोस्त उस दिन भी हमको बोला कि ये जहर खाए हैं। मैं बोला पुलिस स्टेशन में बोल कोई जहर खाए हैं?
तो जिस दिन फांसी की खबर मिली थी तो उस दिन आप जो है फ़ोटो मंगाकर पहले देखे हैं कि फांसी लगाया है या नहीं लगाया है, उसके बाद फिर आप पुलिस स्टेशन गए।
नहीं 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 फोन नहीं नहीं, हमको जब फ़ोन आया फ़ोन सुनने के बाद मैं सीधा पुलिस पुलिस स्टेशन,
तो जिसने आपको फ़ोन किया था उससे आपने पहले फ़ोटो मंगाए कि आप फ़ोटो भेजो फिर देखता हूँ मैं, फिर आप पुलिस स्टेशन गए, बोले आप रेती बंदर जाओ, रेती बंदर फ़ोन करो, मुझे फ़ोन मत करो।
ठीक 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 ठीक, ए, एक मिनट, एक एक मिनट, एक मिनट, एक एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक एक मिनट, एक मिनट। जब वो ये बात को बोला कि हाँ आपका बेटा फांसी ले लिया है और बातें हमारे बेटी से और वाइफ से हो रही थी, तो ये लोग बोले कि ऐसा कैसे हो सकता है? बोला रुको मैं फ़ोटो भेजता है। वो फ़ोटो भेजा हमारे घर के मोबाइल पे, घर का जो मोबाइल है छोटा मोबाइल, उस पर फ़ोटो भेजा। उसके बाद मैं बोला कि मेरे से बात कराओ क्या है? तो जब हमको ही बोला, मैं बोला ठीक है, आप इस खबर को रेती बंदर दिए कि नहीं उनके ससुराल, उनको भी दीजिए, और मैं पुलिस स्टेशन जा रहा हूँ, आप भी आइए वहाँ। लेकिन वो आए नहीं, मैं पुलिस स्टेशन गया, पुलिस लेके वहाँ मौके पर गया।
यानी आपके जो बहू थी और जो लड़का था आपका, आपका लड़का ऐसा बताया जा रहा है कुछ नशा वगैरह, चरस गांजा ये सब जो है करता था, खर्चा नहीं देता था, आए दिन झगड़ा मारपीट।
ऐसा मैंने वो जो कमाता था और नहीं जाता था सर जी, खर्चा की, की बात। और उसके बाद, इसके बाद भी अभी आप समझिए कि एक महीने नहीं हुआ होगा, ये मामा जो सामने दुकान वाले हैं उनको रूम का भाड़ा देना था और पानी का बिल देना था और भी काम था। इनसे चौदह हज़ार रुपया इनसे लिया हूँ, तीन हज़ार अपने पास से मिला कर सत्रह हज़ार रुपया दिया हूँ। इसके पहले भी उनको जब ज़रूरत होती थी मैं देता था, और वो जब कमाते थे वो भी उन्हीं के पास रहता था। वो हमको पाँच पैसा कभी नहीं दिए हैं कि पाँच पैसा हमको कभी दिए हों। ये हमारे कैंटीन के लोग हैं, इनसे भी आप पूछ सकते हैं।
ये आपकी जो बहू है उनका कहना है कि वो खर्चा पूरा नहीं कर पाता था, खर्चा नहीं देता, काम नहीं करते थे, जो लाते थे एक एक से कर्जा लेते थे दूसरे को कर्जा देते थे, यही सब उनका चल रहा था और नशा कर रहे थे।
एक आदमी दिन भर एक आदमी दिन भर रिक्शा चला रहा है और रिक्शा चला के जिसका खुद का रिक्शा है, वो अपने बीबी का और अपने एक छोटे बच्चे का खर्चा नहीं निकाल सकता सर जी। ये तो कैसी बात। किसी भी रिक्शे वाले से आप पूछ लीजिए कि आज के टाइम पे कोई रिक्शा वाला पाँच सौ छः सौ रुपये से कम नहीं कमाता है। और पाँच छः सौ रुपये अगर कमा रहा है, उसको सिप नहीं भरना है, खुद का रिक्शा है, तो छः सौ का मतलब होता है सर अट्ठारह अट्ठारह हज़ार रुपया महीना। तीन हज़ार भाड़ा तुम दोगे, पंद्रह हज़ार बचता है, पंद्रह हज़ार में घर का खर्चा नहीं चल रहा है जी, करता नहीं था। और जहाँ तक शराब और चरस की बात है, गांजे की बात है, इसका
नहीं, उनके वाइफ ने तो बताया है, जो उनकी वाइफ थी, हम लोग ने इंटरव्यू लिया, उन, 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 उनका कहना है कि उनकी भी जो है दो लड़कियों से जो है संबंध थे।
अब ये तो हमको नहीं मालूम है
आपने कभी ये सब जानने की कोशिश नहीं की?
सर, ऐसा था ही नहीं तो जानूँ क्या? आज तक ऐसा, ऐसी कोई बात हमारे सामने आई ही नहीं। आज आपके मुंह से मैं ऐसा सुन रहा हूँ।
तो मैं कैसे इंक्वायरी करूं? और एक बात और मैं बोलना चाहता हूं, अगर ऐसा कुछ था, ससुराल वालों को मालूम था और वो नहीं संभाल पाए, तो क्या हमारे कान में इस बात को नहीं डाल सकते थे कि आपका बेटा कुछ ऐसा कर रहा है, इसका कुछ लोगों से अफेयर है, ये है वो है? कुछ ऐसा हमसे बोले होते या खुद नहीं बोल सकते सर, किसी के जरिए हमारे पास मैसेज भेजे होते तो मैं इस पर इंक्वायरी करता, देखता क्या है क्या नहीं है। लेकिन ऐसा कुछ नहीं।
क्या वजह थी जो आपके हस्बैंड ने जो है फांसी लगाई थी? जो आपके ससुर हैं उनका आरोप है कि जो है आपके आप लोगों ने जो उनका हत्या किया है, ऐसा आरोप लगाया जा रहा है आप लोगों पर।
ऐसी बातें हत्या करने के लिए वहाँ में होनी चाहिए पहले तो। मैं दो महीने पहले से मम्मी के यहाँ पर ही हूँ। मैं प्रेग्नेंट थी, मेरा खर्चा नहीं उठा पा रहे थे और वो खुद मुझे यहाँ छोड़ के गए थे। और उसके बाद भी मेरा फ़ोन पे भी बातचीत ज़्यादा होता नहीं था। अगर उनको कभी मेरी याद आई नहीं आई, आते थे कभी हफ्ता दो हफ्ता में एक बार आते थे, मिल के चले जाते थे। पार्लर में मैं जहाँ पर सीखती थी वहाँ पर आके मुझे मिल के जाते थे।
तो आप दो महीने से यहाँ घर पर थी, तो आपको कैसे पता चला कि जो है उन्होंने फांसी लगाया है? ये जानकारी आप तक कैसे पहुँची?
मेरे बाजू में हमारे इनके एक दोस्त रहते हैं, उनसे हमारा बहुत अच्छा रिश्ता है। वहीं पर ये रोज़ खाना वाना खाते थे, रात का खाना वहीं खाते थे। तो उनकी बीवी ने मतलब दरवाज़ा कुंडी दो तीन बार ठोका, ये उठे नहीं। तो बोले कि अच्छा सोए होंगे। तो उनके हस्बैंड जब आए तब उन्होंने बोले कि देखो दीपक उठ नहीं रहा है, क्या हुआ है, खाना खाने के लिए आ नहीं रहा है। तो जब उन्होंने भी ठोका तो नहीं खोले। तो बाद में वो कुंडी के ऊपर पैर रख के थोड़ा ग्रिल है वहाँ से देखे तो इन्होंने फांसी ले चुके थे। अब कब के ले चुके थे पता भी नहीं। फिर उन्होंने हम लोग को फ़ोन किए, उनके मम्मी पापा को फ़ोन किए, फिर हम लोग जाके देखे कि इन्होंने ऐसे कर दिए, तब पता चला हम लोग को।
अच्छा, आप लोग जो है ऐसा बता रहे हैं, आपके ससुर जो है वो बता रहे हैं कि जो है आप लोगों में झगड़ा लड़ाई हुआ करता था, तो इसको लेकर जो है और कुछ आपके जो है अफेयर के बारे में उन्होंने जानकारी दी कि कुछ था आपका जिसको लेकर वो जो है बहुत परेशान रहता था, क्या ऐसा मामला था क्या कुछ?
ये मामला दो साल पहले का है जो ये लोग लांछन लगा रहे हैं। जब मेरा दो साल पहले एक जगह हुआ था अफेयर, तो इन्होंने बढ़ावा दिया, पुलिस चौकी तक गए, बोले कि जिस लड़के के साथ अफेयर था उसको अब तू फंसाएगी, तो उसके ऊपर केस डाल दे, उसके ऊपर केस डाल दे कि उसने तेरे साथ ज़बरदस्ती की रेप करने की कोशिश की है, ये वो, फिर हम तुमको अपना लेंगे, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे, यहाँ तक हुआ था। उसके बाद भी फिर ये वांगनी का मामला था।
कहाँ का ये मामला था ये?
मैं वांगनी गई थी, ये लोग नहीं लेके गए थे मुझे वहाँ वांगनी में। यहाँ पर मम्मी के यहाँ रहती थी मैं, यहाँ पर रूम लेके भाड़े पे। तो यहाँ से ये लोग मना जुना के लेके गए थे कि वहाँ पर रहो अच्छे से, हम काम दिला देंगे। काम भी ऐसे दिलाए हैं सब गलत गलत ही काम करते थे ये लोग, कोई अच्छा काम नहीं करते थे।
अच्छा, जो मतलब रिलेशन बता रहे हैं आपके कि जी जो है आप फ़ोन से उनसे संपर्क करती थी लड़के से बराबर,
सिर्फ फ़ोन पे संपर्क था और कोई संपर्क नहीं था। ये लोग बहुत से चीज़ मेरे ऊपर थोपे हैं कि ये घर में बुलाती थी, उसके साथ में पकड़ी गई थी, इन्होंने देखा था, उन्होंने देखा था, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। ये बहुत लांछन लगाया जा रहा है।
खाली फ़ोन पे बातें।
खाली फ़ोन पे बातें होती थी, सामने से देखा, इशाराबाजी होती थी। मैं अपना छुपाऊंगी नहीं, मैंने किया है जो किया है। उसके बाद में मेरी मम, मेरे मम्मी के यहाँ ला के छोड़े, मेरी मम्मी ने बोले चलो मेरी बेटी गलत है, कोई बात नहीं, खुद से लेने के लिए आए। मम्मी मेरी बोली अगर मेरी बेटी गलत होगी, तुमको नहीं रखना है, कोई बात नहीं, मत रखो। खुद से आए मेरे हस्बैंड और मुझे लेके गए, बोले नहीं मम्मी नेहा को मैं एक्सेप्ट करता हूँ। खुद से लेके गए, किसी ने उनको ज़बरदस्ती नहीं किया कि नेहा को तुम रखो नहीं रखो, कुछ कुछ नहीं बोला गया। वो खुद के मन से आए, मुझे एक्सेप्ट किए।
तो ऐसा क्या हुआ था आपकी आप लोगों के साथ में कि जो आप दो महीने पहले जो है यहाँ पर अपने चली आई रहने के लिए और वो जो है वहीं पर रहने लगे?
मैके में आ गई, मतलब यहाँ मम्मी के यहाँ। खर्चा नहीं देते थे। जब मैं प्रेग्नेंट हुई तो मैंने बोली अभी हमारा कंडीशन नहीं है, आप बराबर करते भी नहीं हो धंधा और तुमको नशा चाहिए रहता है, मैं ये बच्चा नहीं रखना चाहती। तो ये बोले कि एक लड़की हो जाने दे नेहा, हाथ पैर जोड़ने लगे, रोने लगे। तो मैंने बोली चलो, बो, बोल रहे थे मैं सुधर जाऊंगा, ऐसा नहीं, अब अब मेरे को समझ में आ गया जिम्मेदारी। तो मैंने बोली चलो कैसे भी सुधर रहे सुधर रहे हैं। तो दो महीना हो गया, तीसरा महीना लगा, उसके बाद फिर उनका वही नाटक है। फिर पैसा वैसा देना बंद कर दिए, फिर नशा पत्ती चालू कर दिए, पता नहीं कौन कौन सी गोलियां ला के खाने लगे, गांजा भी पीने लगे। ये सब पहले से करते थे, लेकिन कैसे थोड़ा दिखाने के लिए उन्होंने बंद भी किया था, मेरा मन जीतने के लिए चाहे जो भी करने के लिए बंद कर दिया था। फिर वापस चालू कर दिए। फिर मैं बिगड़ी कि अब तीसरे महीने का सोनोग्राफी करना है, पैसा दो पैसा दो, नहीं हो रहा है तो कहाँ से दूँ, नहीं हो रहा है तो कहाँ से दूँ, इसको भी देना, कर खर्चा भी नहीं देते थे, बोलते थे कर्जे वाले को दे दिया, पता नहीं कहाँ से कितना कर्जा किए थे कि कर्जे वाले लोग को बस कर्जा ही बांट रहे थे, घर को नहीं दे पाते थे, कुछ नहीं कर पाते थे।
खर्चा नहीं देते थे।
तो मैं बोली मेरे को मम्मी के यहाँ छोड़ दो, तुम अपना कर्जा निपटा लो, उसके बाद मैं डिलीवरी के बाद आ जाऊँगी। तो खुद से मुझे यहाँ पर छोड़ के गए थे। फिर मैंने अपना म्यूनसिपाल्टी में नाम डलाई, फिर पाँचवें महीने का सोनोग्राफी की।
अच्छा, जो ये जब उन्होंने फांसी लगाया था तो क्या कुछ सुसाइड नोट वगैरह ऐसा कुछ वहाँ पर छोड़ा था उन्होंने?
हाँ छोड़ा था, सुसाइड नोट में खाली लिखा था I love you Neha, I love you Aaru. Aaru मेरा छोटा बेटा, बड़ा बेटा है, एक ही अभी, पहले एक और था तो वो ऑफ हो गया, अभी ये जो बेटा है वो आरू उसका नाम है। तो खाली उसको I love you, मुझे I love you और सॉरी लिखा हुआ था। अगर उनको मेरे से कोई भी गिला शिकवा होता तो अगर मैं अगर कोई भी गलत चरित्रहीन ये वो कुछ भी होती मैं, तो वो मुझे कुछ तो लिखा लिखा होता उन्होंने मेरे लिए, मेरी नफ़रत जताए रहते वो।
बल्कि मुझे सॉरी क्यों बोल के गए और I love you क्यों बोल के गए? अगर मैं गलत हूँ तो मुझे I love you क्यों बोल रहे हैं वो?
आपके जो पति थे तो उन्होंने क्या कभी और भी ऐसी कोशिश कभी की थी कि जो है ऐसा फांसी लगाना, जहर खाना, ऐसा कुछ वगैरह उन्होंने कभी और किया था?
हाँ। हाँ किया है। मैं खिड़काली के घर में जब थी, यहाँ से हम लोग पहली बार जब अपने ससुराल से अलग होके गए थे तो खिड़काली गए थे। वहाँ पर भी इन्होंने ऐसे ही झगड़ा करके बहुत शक करते थे और दारू वारू पी के फांसी लगाने की कोशिश किए थे। तो मैं आजू बाजू में ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगी कि मेरे हस्बैंड फांसी ले रहे हैं। तो हम लोगों को वहाँ से रूम से रूम मालिक ने निकाल दिया। फिर वापस दूसरे जगह हम लोग ने रूम लिया। वहाँ पर भी इनका यही था। वहाँ पर भी इन्होंने किए, नशा वशा कर लेते थे, ज़रा सा कुछ उनकी गलती आती थी ना तो वो एक्सेप्ट नहीं करते थे। अगर मैंने उनको बोली ना मैं जा रही हूँ मम्मी के यहाँ,
अच्छा, ऐसी भी बात सामने आई कि कुछ दिन पहले जो फांसी लगाए उसके कुछ दिन पहले उन्होंने जहर वगैरह कुछ खाया था।
खाया था एक महीने पहले ही, अभी जहर भी खाए थे उन्होंने। बोले बहुत कर्जे का टेंशन है, इसके लिए उन्होंने जहर भी खाए थे। और उनके घर में ये सिलसिला चलता ही है। मेरी छोटी ननंद है, जब भी मैं शादी होके गई थी तभी वो भी कुछ घर में झगड़ा करती थी, तो आ, कभी वो भी फिनाइल पी चुकी हैं एक बार। मेरे देवर भी फिनाइल पी चुके हैं। देवर तो हमेशा फांसी भी फांसी भी वो भी लगाने की कोशिश कर चुके हैं और हमेशा हाथ काट देंगे, अपना खुद का गला काटेंगे, खुद का सिर पीटेंगे, ऐसा इनके घर में हमेशा होता ही है। इन्होंने खुद तीन दो बार सुसाइड करने की कोशिश की मेरे हस्बैंड ने पंखे से लटक के
किन्होंने? अच्छा, आपके हस्बैंड ने ये सुसाइड करने से पहले दो तीन बार, एक बार तो जहर खाए और फिर इसके अलावा और भी प्रयास किया था क्या?
दो बार दो बार दो बार दो बार फांसी लेने की कोशिश की थी और एक बार जहर खाए थे। और ये अब ये हुआ है जो उसमें उनकी जान चली गई।
तो आपके जो ससुर हैं उनका आरोप था कि जो है ये पूरी घटना जो हुई है उस वक्त जो है आप लोग वहाँ मौजूद थे, या उनका ऐसा कहना है मौजूद थे, आप लोग क्या वहाँ मौजूद थे या नहीं थे?
नहीं नहीं, हम लोग मौजूद नहीं थे। अगर आप उनका शक है, उनका शक है, हम लोग कैसे मारेंगे?
उनका उनका शक है कि आप लोगों ने मारा है।
मेरा फ़ोन ये हमेशा नशा करके मुझे धमकी देते थे फ़ोन करके कि अगर तू नहीं आएगी तो मैं ये करूँगा, मैं वो करूँगा, मैं आ, मैं यहाँ से चले जाऊँगा, मैं दिल्ली चले जाऊँगा, नहीं बनारस चले जाऊँगा छोड़ के सब, नहीं तो जान दे दूँगा, ऐसे ऐसी बातें करते थे फ़ोन पे। तो मैंने फ़ोन सब ब्लॉक किया था, मेरे मम्मी के नंबर, पापा के नंबर, मेरे पास तो फ़ोन नहीं था, मेरी बहन का नंबर सब ब्लॉक किया था। मैंने बोली तुमको जो बात करना है वो आके घर पे किया करो। तो वो घर पे भी नहीं आए थे, ऐसा भी नहीं कि घर पे आके बात की, कुछ नहीं। मतलब उन्होंने कैसे क्यों क्या किए कुछ समझ में ही नहीं आया।
अच्छा, ये भी बात सामने आ रही है कि जो आपके पति थे उनका भी कुछ किसी लड़की से जो है अफेयर था ऐसा कुछ?
मेरे अफेयर होने के बाद में उनका भी अफेयर दो तीन जगह मुझे पता चला। एक तो धंधे वाली लड़की थी, उसको तो मैं घर में बुला के मारी थी। मेरे मम्मी के यहाँ पर ही यहाँ पर ही मैंने बुला के उसको मारी थी। तब जाके उसने मेरे पति का पीछा छोड़ा। मेरे पति भी उसके एकदम पागल हो गए थे उसके पीछे। फिर और एक लड़की थी, वो भी ऑनलाइन मिली थी, पता नहीं कैसे मिली थी, उसको भी बहुत सारे गिफ्ट वगैरह दिए थे।
बहुत कुछ इन्होंने भी किया है मेरे, मैंने तो एक बार किया, इन्होंने तो कई बार किया है। यहाँ तक कि मेरी बहन को भी प्रपोज़ किया इन्होंने, लेकिन फिर भी लोक लाज के वजह से हमने बात को बोलते हैं दबा दिया है कि हमारी ही बेइज्जती होगी। अब ये लोग मेरे, मुझे बोल रहे चरित्रहीन चरित्रहीन, इनके बेटे ने तो मेरे, मेरे करने के बाद उनके बेटे ने तो कितने ही बार किया, और ये लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं? अगर वो लोग को लगता है कि मैं उनके बड़े, मेरे पास उनके दो दो बच्चे हो जाएंगे तो मैं बाद में उनका हक हिस्सा मांगूंगी, तो मुझे हक हिस्सा नहीं चाहिए, मुझे बस मेरे दोनों बच्चे लेके सुकून से जीने दो। मुझे नहीं चाहिए, मुझे चरित्रहीन का टैग मत दो। मुझे ये मुंब्रा में रहना है, पूरे मुंब्रा में नाम ख़राब करके रखे हैं कि मेरे बेटे ने सुसाइड नहीं किया, ये लड़की ने इतना गलत गलत यहाँ वहाँ मुंह मारा है, मुंह काला किया है, इसके शर्म शर्मिंदगी से मेरे बेटे ने ऐसा किया है। ऐसा कुछ नहीं है। अगर ऐसा होता तो आज मैं सात महीने से प्रेग्नेंट नहीं होती और वो तीन मही-, तीन चार साल का मेरा बेटा नहीं होता। अगर मुझे यही सब करना होता तो। गलती मेरे से एक बार हुई है, लेकिन मैंने पूरी पूरी कोशिश भी की हूँ अपना संसार वापस बसाने की, लेकिन मेरे हस्बैंड हमेशा से डूब गए, एकदम से नशे में एकदम चूर हो गए। उनको एक बार भी नहीं सूझा कि मेरे पीछे मेरी बीवी है, दो दो बच्चे हैं, क्यों ये कदम उठा लिया। अब उनका राज उन्हीं को पता।
एक तरफ सुरेश गुप्ता ने दीपक की आत्महत्या पर हत्या का शक जताया है, तो वहीं नेहा ने अपने ऊपर लगाए गए इल्जामों को गलत बताया है। मामला मुंब्रा पुलिस स्टेशन में दर्ज है। पुलिस मामले की जांच कर रही है और पुलिस जांच में ही पता चलेगा कि आखिर दीपक ने आत्महत्या की थी या फिर उसकी हत्या हुई थी। तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Prahar Times.
ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।